आज हम पढ़ने जा रहे हैं conversion from decimal number system to hexadecimal number system और hexadecimal number to decimal number system. तो हमने पहले भी डिस्कस किया है decimal number system की बेस क्या है टेन और डिजिट्स इसमें यूज़ होते हैं ज़ीरो टू नाइन। इसी तरह अगर hexadecimal की बात करें तो बेस है इसकी सिक्सटीन और डिजिट्स इसमें ज़ीरो टू फिफ्टीन हम यूज़ करते हैं और फिफ्टीन को रिप्रेजेंट करते हैं एफ़ से। तो फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास ये क्वेश्चन है वन एटी फाइव बेस टेन यानी decimal number system का क्वेश्चन है और हमने इसको कन्वर्ट करना है hexadecimal number system में यानी बेस सिक्सटीन में, तो हम क्या करेंगे वन एटी फाइव को यहाँ पे रखेंगे और सिक्सटीन से डिवाइड कर देंगे। सिक्सटीन से क्यों डिवाइड करेंगे? क्योंकि हम जिस number system में conversion कर रहे हैं उसकी बेस क्या है सिक्सटीन, तो इसलिए हम सिक्सटीन से डिवाइड करें। सिक्सटीन वन सिक्सटीन, टू यहाँ पे चला गया, ट्वेंटी फाइव बन गया, फिर सिक्सटीन वन सिक्सटीन और नाइन हमारे पास बच गया। ठीक है, अब ये डिवाइड नहीं हो सकता तो हम यहाँ से इसके डिजिट्स को लिखना शुरू करेंगे। ठीक है, यानी इलेवन और दूसरा क्या है नाइन। लेकिन hexadecimal number system में हमने पहले भी पढ़ा है जब टेन से ऊपर डिजिट्स होते हैं तो हम उनको अल्फ़ाबेट्स के साथ रिप्रेजेंट करते हैं। टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन। टेन को ए से, eleven B, twelve C, D, E और एफ। ठीक है, तो अब हमारे पास इलेवन है, इलेवन को हम किस डिजिट से रिप्रेजेंट करते हैं बी से, तो बी नाइन हमारा आंसर है। अभी हमारे पास कन्वर्ट हो गया है hexadecimal number system में। इसी तरह अगर हम एक और एग्जांपल सॉल्व करें seven five five one base ten और इसको हमने कन्वर्ट करना है बेस सिक्सटीन में। ठीक है, hexadecimal number system में कन्वर्ट करना है, तो हम क्या करेंगे इस वैल्यू को यहाँ पे लिखेंगे और इसको डिवाइड करेंगे सिक्सटीन पे, क्योंकि हमने उसको hexadecimal में कन्वर्ट करना है जिसकी बेस क्या है सिक्सटीन, इसलिए हम उसको सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे। तो सिक्सटीन फोर ये आएगा सिक्सटी फोर, लेकिन सेवेंटी फाइव माइनस सिक्सटी फोर तो इलेवन यहाँ पे चला जाएगा। ठीक है, अब इलेवन यहाँ पे गया तो ये वन फिफ्टीन बन गया, तो सिक्सटीन सेवन वन ट्वेल्व हमारे पास आएगा, तीन फिर यहाँ पे चला गया, इकतीस, सिक्सटीन वन सिक्सटीन और फिफ्टीन हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद सिक्सटीन टू थर्टी टू, तो फोर्टी सेवन से थर्टी टू अगर हम माइनस करें तो हमारे पास फिफ्टीन यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। अब वन फिफ्टी वन यहाँ पे बन गया, तो sixteen nine one forty four, ठीक है, वन फोर्टी फोर और फिर यहाँ पे सेवन बचेगा हमारे पास, फिर सिक्सटीन वन सिक्सटीन और थर्टीन यहाँ पे। अब ये डिवाइड नहीं हो सकता, तो हमने इस साइड से शुरू करना है और फिर इस साइड पे उसको लिखते जाना है साइड डिजिट्स को। सबसे पहले है वन, थर्टीन, सेवन, फिफ्टीन। अब वन तो ऐसे ही आएगा, थर्टीन को हम किस डिजिट से रिप्रेजेंट करते हैं, डी, सेवन और फिफ्टीन को हम एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये हमारे पास Conversion हो गई decimal number system to hexadecimal number system. अब अगर हम hexadecimal number system to decimal number system conversion की बात करें तो hexadecimal सिस्टम की बेस क्या है, सिक्सटीन, और डिजिट्स इसमें यूज़ होते हैं ज़ीरो टू फिफ्टीन यानी ज़ीरो टू एफ। और decimal की बेस क्या है, टेन, और डिजिट्स कहाँ तक यूज़ होते हैं, ज़ीरो टू नाइन। अब फॉर एग्जांपल अगर अगर हमें क्वेश्चन दिया हो थ्री ए बेस सिक्सटीन और इसको कन्वर्ट करना है हमने decimal number system में यानी बेस टेन में, तो हम क्या करेंगे, जो डिजिट्स दिए हैं उनको लिख लेंगे, मल्टीप्लाई बाय सिक्सटीन, सिक्सटीन और सेंटर में ज़ीरो। पहले सिक्सटीन की पावर ज़ीरो, दूसरे की वन, और ऐसे ही हम लोग आगे चलते जाएंगे अगर और सिक्सटीन हुए। अब यहाँ पे हमने सिक्सटीन से क्यों मल्टीप्लाई किया है, क्योंकि हमने decimal में जब भी कन्वर्ट करना होता है तो जिस सिस्टम को हम decimal number system में कन्वर्ट कर रहे हैं उसकी जो भी बेस होगी हम हमेशा उसी से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे बाइनरी number system होता और उसको हम हेक्स decimal number system में कन्वर्ट करते तो हम यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करते, ठीक है। अब किसी भी चीज़ की पावर ज़ीरो जो होती है वो हमेशा होती है one multiply by a plus sixteen multiply by three, क्योंकि सिक्सटीन वन सिक्सटीन। अब ए की क्या वैल्यू है, ए को हम टेन लिखते हैं, ठीक है, क्योंकि hexadecimal number system में जब भी टेन आता है तो हम उसकी उसको रिप्रेजेंट करते हैं ए अल्फ़ाबेट से, तो जहाँ पे ए आएगा हम उसकी वैल्यू क्या लिखेंगे, ten. Three multiply by sixteen plus ten multiply by one, sixteen three are forty eight plus ten, तो ये हमारे पास आ गया फिफ्टी एट बेस टेन, ठीक है। ये हमारे पास कन्वर्ट हो गया decimal number system में। अब अगर इसकी एक और example हम यहाँ पे सोल्व करें, फॉर example हमें दिया हो question two D three बेस सिक्सटीन और इसको हमने कन्वर्ट करना है बेस टेन में, यानी decimal number system में। तो हम क्या करेंगे, पहले सारे डिजिट्स को लिख लेंगे टू डी थ्री और फिर इनको मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन से, क्योंकि हम सिक्सटीन बेस सिस्टम को कन्वर्ट कर रहे हैं डेसिमल में। Multiply by sixteen multiply by sixteen plus plus पहले सिक्सटीन की पावर ज़ीरो वन टू, ठीक है। अब two multiply by sixteen multiply by sixteen, ये हमारे पास आएगा टू फिफ्टी सिक्स प्लस डी की वैल्यू अब क्या है, यहाँ पे हमने देखा था डी की वैल्यू है thirteen, thirteen multiply by sixteen plus किसी भी चीज़ की पावर जब ज़ीरो होती है तो वो वन होती है, three multiply by one one, ठीक है। अब two fifty six multiply by two is equal to five twelve plus thirteen multiply by sixteen two zero eight plus three, क्योंकि सिक्सटीन की पावर ज़ीरो वन और ये थ्री से मल्टीप्लाई किया। तो अब इन सबको अगर हम ऐड करें तो आंसर आएगा सेवन टू थ्री बेस टेन, ठीक है। बेस टेन यानी ये अब decimal number system में कन्वर्ट हो गया।